हेलो एवरिवन आज हमसर को हेरपेच लगाने वाले हैं यह एक नॉन सर्जिकल मैथड है इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना आज आपको काफी इंफोर्मेशन मिलेगी हेरपेच के बारे में कौन-कौन से मैथड होते हैं हेरपेच को लगाने के हेरपेच कैसे लगाया आता है यह सब जानकारी एचकी वीडियो में दी जाएगी तो हेरपेच इक नॉन सर्जिकल मैथड है जिसके अंदर कोई सर्जरी कोई पेन किसी तरीके का कोई साइड इफेक्ट नहीं है जितना एरिया आपका थिन होता है उतनी एरिया का हेरपेच साइज लेते हैं एंड है एन hides को रेडि करते हैं आपके बालों और आपके टेक्शचर और्डिक रिफ्जिक को शिललेक्ट किया जाता है का और आपके हेरपेच को लगाने के दो तिन इसद्स करने वालाई है वह और इस मैथर के अंदर आपको हेरियर में इंटने होता है है उतने एरिये को मेंटेनेस कराना पड़ता है अब कापी सारे ऐसे लोग होते हैं जो हर महीने सेंटर पर विजिट नहीं कर सकते हैं तो उनके लिए भी हमारे पास एक मैतड होता है अगर आप उस मैतड से रिलेटर इंफॉर्मिशन चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल होता है इनके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होते हैं और जिस ग्लू का हम यूज करते हैं उसका भी किसी भी तरीके का साइड इफेक्ट नहीं होता है इसका एवरेज ओल 25 से 30 दिन का होता है बट अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा ओईली है तो 20 दिन रह सकता है जो हम यूज करते हैं उन सभी में हमेशा बड़े वाला जिसे हम आपके accordingly कट करते हैं अगर आप प्र जाते हैं तो आप रख सकते हैं और medium बाल ड़ कुछ पार्टिंग कर सकते हैं ये पैश के अंदर ये ये पैश के अंदर वालों की लेंक को बढ़ा तो नहीं सकते लेकिन आपकी तस चैनokol को चेंज गार सकते हैं I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाक कर देने और चैनल पर नेहोते चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में